Hello lofi, welcome back to intraday match community. Hope आप सभी का trading सेशन अच्छे से गया होगा और हम आ चुके हैं एक और प्री मार्केट एनालिसिस के साथ। इसमें हम बात करने वाले हैं bank nifty मंडे को क्या प्राइस एक्शन सिनारियोज बना सकता है, प्लस एक प्रॉपर Weekly Analysis करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि मार्केट का Structure कैसा है और उसके हिसाब से हमें अपना व्यू कैसा रखना है, वो चीज़ भी आपको यहाँ पर पता चल जाएगी, राइट। तो चलिए चलते हैं बैंक, bank nifty के वीकली टाइम फ्रेम पे और देखते हैं यहाँ पर मार्केट कैसा Structure बना रहा है। जैसे कि आपको पता ही होगा, एक अच्छा खासा नेगेटिव पैटर्न हमने यहाँ पर ढूंढा था कि मार्केट नीचे से अच्छा खासा रैली करके ऊपर आया, एक पुल बैक लिया, फिर से ऊपर गया, बट जो भी उसके हाइस के ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया और फिर से नीचे आ गया। ओके, तो अच्छा खासा डबल टॉप पैटर्न हमें दो वीक पहले ही यहाँ पर पता चल गया था। बट एक चीज क्या हो रही है, लास्ट थ्री वीक से मार्केट जो भी उसके सपोर्ट एरियाज थे उसके आसपास से बाउंस लेने का ट्राई कर रहे हैं। बट आज का जो भी वीक था और बोल सकते हो कि आज जो भी वीक खत्म हुआ उसमें आप लास्ट लास्ट में सेलिंग प्रेशर आता हुआ आपको दिख रहा होगा। तो ये एक चीज क्या इंडिकेट कर रही है कि इफ ये सेलिंग प्रेशर कंटिन्यूस रहता है नेक्स्ट वीक में, तो नेक्स्ट वीक या फिर आने वाले वीक में हमें जो भी नीचे की साइड का ये बोल सकते हो कि नेकलाइन वाला एरिया है 43,600 का। ओके, तो स्पॉट चार्ट में जो भी bank nifty का नेकलाइन वाला एरिया है, डबल टॉप जो भी पैटर्न बन रहा है उसका नेकलाइन वाला एरिया में भी ब्रेक हो जाए। ओके, तो ये एक चीज हमें देखने को मिल सकती है आने वाले वीक में, तो उसके लिए हमें प्रिपेयर रहना है। अदरवाइज आपको एक चीज पता चल ही रही होगी कि मार्केट अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर आज वाले वीक में दिखाया। ओके, तो जो भी मेन मेक और ब्रेक एरिया अपने लिए हो जाएगा वो 43,600 हो जाएगा नीचे की साइड। If ये 43,600 तोड़ता है तो और नीचे की साइड जा सकता है। ओके, अदरवाइज एक चीज क्या हो सकती है, मार्केट जब भी ऊपर की साइड जा रहा है ना तो 44,800 से 45,000 वाला एक उसका रेजिस्टेंस जोन है। ओके, तो ये इसके ऊपर कंटिन्यूअसली सपोर्ट बोल सकते हो कि सस्टेन नहीं कर रहा है, राइट। और वो एक ऊपर की रेंज आप बोल सकते हो कि नीचे की साइड से 43,600 से लेके ऊपर 45,000 की एक रेंज के अंदर trade कर रहा है, 1000 से 1500 पॉइंट की एक रेंज आप गिन के चल सकते हो। ओके, अभी ये रेंज इधर साइड ऊपर या फिर नीचे की साइड ब्रेक होगी, उसके बाद ही हम प्रॉपरली एक अच्छा सा व्यू बनाकर चल सकते हैं, या फिर बुलिश हो सकते हैं या फिर बियरिश हो सकते हैं। तब तक तो आपको पता ही है हम Intraday trading करते हैं, तो जहां, जहां भी हमें एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी मिलेगी वहां पर हम trade करेंगे, ठीक है। तो ये एक वीकली Structure आपको पता चल गया होगा। अभी चलते हैं डेली Structure पे, डेली Structure क्या बना रहा है वो एक चीज डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है कि अच्छा खासा आप बोल सकते हो कि बड़ा सा डब्ल्यू बन रहा है और मार्केट है ना यहाँ पर जो भी सपोर्ट एरियाज थे एक नॉइजी Structure यहाँ पर दिख रहा है, उससे बाहर आके यहाँ पर रैली किया था और वो ही Structure के आसपास मार्केट नीचे की साइड यहाँ पर आया और बोल सकते हो कि उसके लोअर एरियाज जो भी था 43,600 से 43,800 वाले एरियाज थे वहां पर सपोर्ट लेके दो बार बाउंस करने का ट्राई किया गया है यहाँ पर। ओके, बट जो भी forty three, uh, forty four eight hundred से लेके 44,750 वाले ये वाले एरियाज है वहां से आज के दिन में हमें अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है नीचे की साइड। ओके, तो ये जो भी सेलिंग प्रेशर हमें आज के दिन में देखने को मिला, या फिर बोल सकते हो कि आज की जो भी कैंडल आप देखोगे तो उसका Structure आपको कैसा लग रहा है। जो भी सेकंड हाफ था, जितनी भी बाइंग फर्स्ट हाफ में आई ना वो पूरी की पूरी, अ, बाइंग सेलिंग प्रेशर ने एंगल्फ कर दिए। ओके, और अच्छा खासा डे लो के आसपास आज वो क्लोज हुआ है। ओके, तो ये एक चीज हमें क्या इंडिकेट कर रही है कि जो भी मंडे वाला सेशन होगा उसमें मे भी हमें गैप डाउन देखने को मिल सकता है। ओके, रेस्ट थोड़ा बहुत वेटेज ग्लोबल सिनारियोज का भी रहेगा, वो चीज भी आज हमें पता चल जाएगा। ओके, तो ये एक Possibility मंडे के दिन हमें देखने को मिल सकती है। और, और एटलीस्ट टू एटलीस्ट जो भी उसके 43,600 वाले एरियाज है जहां पर जो भी डबल टॉप बड़ा सा बन रहा है, वो डबल टॉप का नेकलाइन वाला एरिया 43,600 वहां तक तो एटलीस्ट हमें मार्केट कल या फिर बोल सकते हो कि नेक्स्ट वाले वीक में हमें देखने को मिल सकता है, राइट। If ये सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू रहता है उस तब की बात है। ओके, तो ये एक चीज आप ध्यान में रखिएगा गाइस। ओके, तो वो एक चीज रहेगी, अदरवाइज नीचे की साइड जाएगा तो क्या कर सकता है और ऊपर की साइड जाएगा तो क्या कर सकता है, तो वो सभी चीजें हम Intraday टाइम फ्रेम पर अभी समझते हैं। ओके, तो जो भी लेवल्स वगैरह भी है वो चीज भी मैं यहाँ पर आपको समझा दूंगा। तो आज के दिन में देखोगे तो जो भी मार्केट है वो 44,220 के आसपास कुछ क्लोज किया है। ओके, तो यहाँ पर एक चीज हमें क्या दिखती है वो चीज की अभी डिस्कशन करेंगे। एक सेकेंड, थोड़ा सा मैं इसे एडजस्ट कर लेता हूँ, ठीक है, यस। ओके, तो यहाँ पर अभी आपको ये प्रॉपरली क्लियर दिख रहा होगा। ओके, तो यहाँ पर एक चीज आज के दिन में क्या हुई, मार्केट एक अच्छा खासा गैप डाउन, कल के दिन में भी हमने बोला था कि मार्केट अच्छा खासा नेगेटिव Structure में है, आज के दिन में गैप डाउन देखने को मिल सकता है या फिर बोल सकते हो कि फ्लैट ओपन होकर वो नीचे की साइड आ सकता है। वो एक प्रेडिक्शन हमारा था जो मार्केट ने अच्छे से प्रॉपरली 100% रिस्पेक्ट करा है। उसके बाद आप देखो कि मार्केट ओपन हुआ, नीचे की साइड से थोड़ा सा बाउंस लिया, तो यहाँ पर हमने पी trade करा था। उसके बाद थोड़ा बहुत वॉलेटाइल हुआ, ऊपर गया, जो भी गैप था उसे फिल किया और उसके बाद आप देखोगे सेकंड हाफ में ये पूरा का पूरा नीचे की साइड रैली या फिर बोल सकते हो कि बाइंग को पूरा का पूरा एंगल्फ करके मार्केट नीचे की साइड यहाँ पर क्लोज करा है। ओके, तो ये एक चीज हमें क्या इंडिकेट कर रही है, मार्केट में सेलर्स थोड़ा सा हावी होने का ट्राई कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर थोड़ा सा मतलब इफ सी भी आप trade कर रहे हो तो थोड़ा सा कॉशियस होकर trade करेगा, अदरवाइज हमारी जो पोजीशन है वो नीचे की साइड है, वो आपको पता ही है। ओके, तो मार्केट क्लोज हुआ है 44,220 के आसपास, तो सबसे नीचे की साइड फर्स्ट अपना सपोर्ट एरिया कौन सा हो जाएगा, तो जो भी नीचे की साइड है वो है अपना साइकोलॉजिकल एरिया 44,000। ओके, तो इफ 220 से नीचे की साइड आता है तो 200 पॉइंट नीचे हमारा साइकोलॉजिकल एरिया, और उससे नीचे आप बोलोगे तो यहाँ पर एक एरिया है जहां पर मार्केट ने गैप बना के ऊपर की साइड रैली करा था। ओके, ये वाला एरिया तो वो है 100 पॉइंट नीचे नीचे फोर्टी फोर्टी थ्री नाइन हंड्रेड वाला एरिया। ओके, तो नीचे की साइड मोटा मोटी 300 पॉइंट की हमारे पास रैली आ सकती है, या फिर बोल सकते हो कि नीचे की साइड 300 पॉइंट की जगह है। ओके, इफ ये 43,900 भी तोड़ेगा तो सीधा नीचे की साइड आ सकता है 43,600। जो भी वीकली टाइम फ्रेम पर मैंने आपको एक नेकलाइन वाला पार्ट बताया वीकली टाइम फ्रेम पर, ओके, जो भी डबल टॉप है उसका, तो वहां तक एटलीस्ट टू एटलीस्ट हमें 600 पॉइंट की जगह मिलती है trade करने के लिए नीचे की साइड। ओके, तो नीचे की साइड 44,000 43,900 एंड 43,600। ओके, तो ये तीन लेवल्स आप ध्यान में रखिएगा, अदरवाइज देखते चलिए ऊपर की साइड इफ मार्केट जाता है तो कौन-कौन से लेवल्स हमें दे सकता है। ओके, तो जैसे कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा है मार्केट इफ फ्लैट या फिर flat to gap up open हो सकता है ना, तो यहाँ पर एक चीज क्या देखने को मिल सकती है, जो भी उसका आज का स्विंग हाई है तो वो है 44,550 के आसपास का कुछ। ओके, तो if market, uh, four, four, forty four thousand two twenty and four fifty, uh, sorry, forty four thousand two twenty and forty four thousand five hundred के बीच में कहीं खुलता है ना यहाँ पर गैप अप में, तो ये अच्छा खासा यहाँ पर वॉलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है। ये पूरी एक रेंज फिर बन जाएगी हमारे लिए trade करने के लिए। ओके, क्योंकि फिर यहाँ पर थोड़ा बहुत वॉलेटाइल रहेगा मार्केट। ओके, जब तक ये ऊपर की साइड 550 नहीं तोड़ता तब तक हम थोड़ा सा कॉशियस होकर trade करेंगे। ओके, इफ ये ऊपर की साइड जाता है, जो भी सेलिंग प्रेशर आया है उसे निगलेक्ट करके इफ बाइंग बढ़ जाती है तो 550 तोड़ेगा, तो फिर ऊपर की साइड हमें और लेवल्स देखने को मिलेंगे। वो कौन से लेवल्स होंगे वो भी देख लेते हैं। एक सेकेंड गाइस। ओके, ओके, तो इफ ये मार्केट 220 से ऊपर की साइड निकलता है, फर्स्ट टारगेट हमारा फाइव, फाइव हंड्रेड एंड फाइव फिफ्टी, ये एक 50 पॉइंट का बफर जोन हो जाएगा। उसके ऊपर ये निकलता है तो यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है जो भी previous and previous to previous day का ये वाला फोर्टी फोर सेवन हंड्रेड वाला ये एरिया, ओके, जहां पर मार्केट अच्छा खासा रिजेक्शन लिया था और नीचे की साइड आज गैप डाउन देखने को मिला, तो ये 500 और 550 के ऊपर सस्टेन करता है तो हमारे पास फिर 150 से 200 पॉइंट की जगह और ऊपर की साइड खुल जाएगी, राइट। तो ये एक चीज ध्यान में रखिएगा और उससे ऊपर ये एक मेन मेक और ब्रेक पॉइंट हो जाएगा हमारे लिए ऊपर की साइड 44,750 एक एरिया है। इफ मार्केट 44,750 के ऊपर कंटिन्यूस बेसिस पे हमें नेक्स्ट वीक में देखने को मिलता है ना, तो फिर वो अच्छे से 45,000 और उसके ऊपर जा सकता है और एक अच्छा खासा फिर बुलिश व्यू सबका बन जाएगा। ओके, तो ये एक चीज़ हमें नेक्स्ट वीक में देखने को मिल सकती है। ओके, तो इफ मार्केट नीचे जाता है तो क्या कर सकता है और ऊपर जाएगा तो भी कौन-कौन से लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो वो सभी चीज़ें मैंने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर दी है। होप आप सभी को ये लर्निंग वीडियो और एक एनालिसिस वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं guys. Thank you so much. Plus weekends है तो वीकेंड्स को अच्छे से एंजॉय करिए, प्लस अपनी trading को इंप्रूव करने के लिए थोड़ा सा लर्न लर्निंग कीजिए। ओके, तो आज के लिए इतना रखते हैं guys. Thank you so much.